अध्यापकों की भारी संख्या में वरिष्ठता बहाली का हुआ ज्ञापन। सतना माइनस उन्नीस फरवरी को सन उन्नीस सौ सत्तानवे से कार्यरत शिक्षा गारंटी शाला के गुरुजी शिक्षाकर्मी संविदा शिक्षक जिनकी 20 वर्ष की पूरी सेवा को जुलाई 2018 के पहले शून्य घोषित कर दिया गया है। पूरी 20 वर्ष की सेवा को समाप्त करके नई सेवा जुलाई 2018 से मानी गई है, जिस कारण से पूरे मध्य प्रदेश के तीन लाख अध्यापक ग्रेजुएटी, पुरानी पेंशन एवं अन्य समस्त जो एक सरकारी कर्मचारी को लाभ मिलते हैं, समस्त लाभ से पूर्ण रूप से वंचित हैं। मध्य प्रदेश के समस्त अध्यापक संगठन की तरफ से केवल एक ही मांग की गई है कि मध्य प्रदेश सरकार हमारी प्रथम नियुक्ति के नाम से वरिष्ठता मानकर हमारी सेवा अवधि की गणना प्रथम नियुक्ति दिनांक से करते हुए हमारी वरिष्ठता को बहाल किया जाए। मध्य प्रदेश पुरानी पेंशन बहाली महासंघ के बृजनंदन तिवारी ने बताया कि मध्य प्रदेश सरकार से अनेकों बार निवेदन किया गया, अनेकों बार माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलकर के ज्ञापन दिया गया कि हमारी वरिष्ठता को बहाल कर हमारी प्रथम नियुक्ति दिनांक से सेवा अवधि की गणना किया जाए, परंतु आज दिनांक तक किसी भी प्रकार का कोई शासन की तरफ से उपरोक्त विषय में कार्यवाही नहीं की गई है। यदि हमारी वरिष्ठता नहीं मिलती है तो हमें ग्रेजुएटी या अन्य किसी भी प्रकार का कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। पुरानी पेंशन मध्य प्रदेश के अध्यापकों तो कोसों दूर है। मध्य प्रदेश में यदि पुरानी पेंशन बहाल भी हो जाती है तो शिक्षाकर्मी, संविदा शिक्षक और गुरुजी को किसी भी स्थिति में प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि उनकी वरिष्ठता को शून्य कर दिया गया है और हमारी नौकरी पूरे पाँच वर्ष की नहीं हुई है। आज प्रदेश के समस्त कर्मचारी संगठन के आह्वान पर सतना जिले में भारी संख्या में अध्यापकों ने जिला कलेक्टर सतना के माध्यम से प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान, मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश सरकार को वरिष्ठता बहाली के लिए ज्ञापन सौंपा गया। उपरोक्त विज्ञापन में अधिकारी कर्मचारी संयुक्त मोर्चा के जिला अध्यक्ष वाल्मीकि शुक्ला, तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ के संभागीय अध्यक्ष प्रवेंद्र गौतम, मध्य प्रदेश पुरानी पेंशन बहाली महासंघ के प्रदेश उपाध्यक्ष जवाहरलाल साकेत, रामाधार द्विवेदी, बाबाजी के विकल्प गौतम, जिला अध्यक्ष मानव शुक्ला, जिला महासचिव भारती शरण सिंह, महिला मोर्चा उपाध्यक्ष पुष्पा पांडे, आजाद अध्यापक संघ के जिला अध्यक्ष बृजनंदन तिवारी, अजय तिवारी, विकासखंड स्रोत समन्वयक दिवाकर तिवारी, दयाराम दुबे, दी राकेश मिश्रा सहित सैकड़ों की संख्या में कर्मचारी उपस्थित रहे।